जदियू के नए रास्टी अध्यक्ष ललन सिंग के पटना आगमन पर विशेश तयारियां कर ली गई है। पूरे पटना को पोस्टरों से भर दिया गया है। वही विधान पार्शद नीरज कुमार ने भी अपने अवास पर विशेश तयारियां की है। कारेकर्टाओं के खाने पीने का भी इंतिजाम उन्हों नहीं किया है। वही पार्टी कार्याले में भी पूरे तरीके से खुशी का महल देखा जा रहा है। तमाम कारेकर्टा अपने नए रास्टी अध्यक्ष के पटना आगमन पर काफी खुश नजर आ रहे है। आपको बता दे कि पिछले दिनों दिल्ली में जद्यू की रास्टी ये कारेकर्ली की बैठक हुई थी जिसमें सर्व समीती से ये फैसला लिया गया था कि ललन सिंग ही पार्टी के नए रास्टी ये अध्यक्ष होंगे। मालुम हो कि बिहार के मुख्य मंत्री के वो बेहत करीबी माने जाते हैं। और रसी पी सिंग के केंद्री मंत्री बनने के बाद ही सुबह के कि सियासी गलियारों में ये चर्चा आम हो गई थी कि ललन सिंग ही पार्टी की कमान संभा लेंगे। इस पद के लिए पार्टी के संसदिय बोड के अध्यक्ष और पूर्व केंद्रिय मंत्री उपेंद्र कुश्वाहा भी प्रबल उमिद्वार थे लेकिन लल्लन सिंग पर भरोसा जताया गया था वही पटना के सडकों पर कल से ही जद्यू तमाम छोटे बड़े नेता लल्लन सिंग को पोस्टर के माध्यम से बधाई दे रहे हैं वहीं लल्लन सिंग भी रास्टी अध्यक्ष बनने के बाग सोशिल मीडिया पर काफी एक्टर नज़रा रहे हैं